हेलो दोस्तों, GS VAANI में आप सभी का स्वागत है। आज हम अपने इस यात्रा में पहुंच चुके हैं हिंदी गद्य के विकास की ओर। हमने एक बड़ी लंबी यात्रा तय कर ली। आदिकाल से हमने प्रारंभ किया था, हम भक्ति काल में पहुंचे, रीति काल में पहुंचे, आधुनिक काल में पहुंचे। बहुत सारी कविताओं के स्वरूप देखा हमने, उन स्वरूपों के बदलने के पीछे कारण, जिम्मेदार कारणों को देखा हमने। उस समय के, उस युग के महान साहित्यकारों को देखा हमने, महान कवियों को देखा हमने, उस समय की तात्कालिक प्रवृत्तियों को देखा हमने। कुल मिला के एक वृहद अध्ययन करते हुए हम आगे बढ़े हैं। इसी प्रकार से आगे बढ़ने के क्रम में आज हम पहुंच आए हैं हिंदी गद्य के विकास की ओर। आज हम देखेंगे कि हिंदी गद्य के अंचल में कितनी विविधताएं हैं और यह जो हमारा विशाल गद्य का संसार है, इसने कैसे आधुनिक स्वरूप ग्रहण किया, इसके अपने पूर्वज कौन थे, इसका प्रारंभ कहाँ से माना जाता है, इसके कितने स्वरूप हैं, नाटक, कहानी, उपन्यास, रिपोर्ताज, जीवनी, आत्मकथा, बहुत सारी इसकी विधाएं हैं। लेकिन हमारी कुछ सीमाएं हैं यहाँ पर। हम उन्हीं विधाओं पर ध्यान देते हुए चलेंगे जो विधाएं हमारी परीक्षा में हमेशा से पूछी आ रही हैं, पूछी जा रही हैं और आगे भी पूछी जाती रहने वाली हैं। तो चलिए विलंब नहीं करते हैं, अपने आ, केंद्र बिंदु पे आते हैं, मुख्य बातों पे आते हैं। तो देखते हैं आखिर गद्य का विकास कैसे हुआ, जैसे कि हर विधा का हम देखते आए हैं अभी तक। अगर इसकी बात करें हम तो हिंदी गद्य की परंपरा आदि काल से ही मिलने लगती है। हमारे ग्रुप में एक रंजीत तिवारी जी थे, उन्होंने पूछा था, तो तिवारी जी आपके प्रश्नों का उत्तर अब यहाँ पे मिल जाएगा। हमने एक TELIGRAM ग्रुप बना रखा है, वहाँ पर हिंदी क्विज प्रतिदिन आयोजित की जाती है और हमने 10 प्रश्नों से प्रारंभ किया था, आज हम 25 प्रश्नों पे हैं। वहाँ पे 25 प्रश्न प्रतिदिन आपसे अभ्यास करवाए जाते हैं। अगर आप इच्छुक हैं तो नीचे जो स्क्रॉल हो रहा है नंबर, यहाँ पर आप देख रहे हैं स्क्रॉलिंग चल रही है, तो इस नंबर पे आप इसमें संपर्क कर सकते हैं, आप जो है इससे कांटेक्ट कर सकते हैं nine four five four one nine seven eight six nine पे। यहाँ आपको GS VAANI TGT PGT नाम से एक चैनल में मिलेगा, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। आदिकाल में हिंदी गद्य की निम्न पुस्तकें मिलती हैं। आदिकाल में एक मिलता है कुवलय माला कथा, तो इसे माना जाता है। तो ऐसे तो देखा जाए तो इसका मतलब है हिंदी गद्य की विधा की जो परंपरा है, जो बीजारोपण है, वह आदिकाल में ही पड़ चुका था। राउरवेल राउल वेल, उक्ति व्यक्ति प्रकरण, वर्ण रत्नाकर आदि। इनका वर्णन आदि काल वाले भाग में पहले हम कर चुके हैं। हमने इससे पहले इन रचनाओं को देखा है पीछे, लेकिन अब हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं, विस्तृत चर्चा करने वाले हैं। यहाँ कुछ रचनाएं राजस्थानी गद्य में भी प्राप्त होती हैं। प्रारंभिक रचनाओं की बात की जा रही है। धनपाल कथा, रचनाकार का पता नहीं इनके। माणिक्य चंद्र सूरीकृत पृथ्वी चंद्र चरित्र, माणिक्य चंद्र सूरी के द्वारा रचित पृथ्वी चंद्र चरित्र, वाग विलास भी कहा जाता है। मध्यकाल में ब्रज भाषा में ही लिखे गद्य प्राप्त होते हैं। ध्यान रखिए किसमें? ब्रज में। यहां खड़ी बोली में नहीं गद्य लिखा गया है, ब्रज में लिखे हुए गद्य प्राप्त हो रहे हैं। अब ब्रज भाषा में गद्य की कुछ प्रारंभिक रचनाएं हैं, इनको थोड़ा सा देख लेते हैं। श्रृंगार रसमंडन विट्ठल नाथ के द्वारा लिखा गया है। चौरासी वैष्णवन की वार्ता सत्रहवीं सदी में लिखा गया गोकुल नाथ जी के द्वारा, सत्रहवीं का उत्तरार्ध था। दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता यह भी गोकुलनाथ जी ने लिखा है। अष्टयाम, इसको 1603 में नाभा दास जी ने लिखा है। कौन सी रचना? अष्टयाम। बैताल पचीसी उन्नीस सौ सॉरी सत्रह सौ दस में सूरत मिश्र के द्वारा लिखा गया। सेवक चरित्र सत्रह सौ उन्यासी ईस्वी में प्रिया दास द्वारा। राजनीति 1802 ईस्वी में लल्लू लाल द्वारा। माधव विलास 1817 ईस्वी में लल्लू लाल द्वारा। रामचंद्र शुक्ल के अनुसार ब्रज भाषा गद्य का सर्वप्रथम प्रयोग गोरखपंथियों, गोरखपंथी योगियों ने संवत 1400 के आसपास किया था। यह रामचंद्र शुक्ल जी का मानना है। यमुनाष्टक, नवरत्न सटीक विट्ठलनाथ की अन्य रचनाएं हैं। चौरासी वैष्णवन की वार्ता और दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता वैष्णव भक्तों की महिमा प्रकट करने वाली कथाएं लिखी गई हैं। अष्टयाम में भगवान राम की दिनचर्या का वर्णन किया गया है। किसमें? अष्टयाम में। ध्यान रखिएगा, अष्टयाम वगैरह ये सब रचनाएं ऐसी हैं बारंबार पूछी जाती हैं। खड़ी बोली गद्य की बात करें तो दक्षिणी हिंदी का गद्य, दक्षिणी हिंदी का गद्य, खड़ी बोली का गद्य प्रारंभिक रूप दक्षिणी हिंदी के रूप में मिलता है। खड़ी बोली गद्य का, इसे साहित्यकारों ने हिंदी, हिंदवी, देहलवी, दक्षिणी, जबाने हिंदुस्तान आदि नामों से पुकारा। किसे? दक्षिणी हिंदी गद्य को। कितने नामों से पुकारा गया? हिंदी, हिंदवी, दहलवी, दक्षिणी, जवाबे हिंदुस्तान नाम से पुकारा गया। दक्षिणी हिंदी के कुछ रचनाकार भी देख लेते हैं कि आखिर इस हिंदी में कितने कवि आए और उन्होंने क्या-क्या रचनाएं की। तो ख्वाजा बंदा नवाज गेसु दराज, ख्वाजा बंदा नवाज गेसु दराज तेरह सौ अठारह से चौदह सौ बाईस तक कार्यकाल था। मेराजुल आशिकीन, शिकारनामा, तिलावतुल वजूद, हिदायतनामा, रिसाला सेहवारा और बारह मासा, इतनी रचनाएं ख्वाजा बंदा नवाज गेसु दराज जी ने लिखी। कौन कौन सी? मेराजुल आशिकीन, शिकारनामा, तिलावतुल वजूद, हिदायतनामा, रिसाला सेहवारा या बारहमासा। मुल्ला वजही की बात कर लेते हैं। सबरस 1635 में और कुतुब मुस्तरी, यह भी रचना इन्होंने किया। हिंदी दक्षिणी हिंदी गद्य के प्रथम लेखक माने जाते हैं। कौन माना जाता है? गेसु दराज। ठीक है, आपने अभी पीछे देखा। अच्छा, मैं पहले वाली वीडियो में भी कई बार बता चुका हूं, जहां स्टार लगा हो ना किसी में, आप यह चीज मान के चला करिए कि इसके बारे में कुछ खास कहीं आसपास लिखा हुआ है। ठीक है, तो इन्हें पहला दक्षिणी हिंदी का गद्य भी माना जाता है लेखक। मेराजुल आशिकीन को दक्षिणी हिंदी गद्य की प्रथम पुस्तक मानी जाती है। किसको? मेराजुल आशिकीन को। इसे सूफी धर्म का, इसे सूफी धर्म का उपदेश है। इसमें, इसमें क्या है? सूफी धर्म का उपदेश है। एक बात ध्यान रखिएगा कि जैसे यह दक्षिणी गद्य की बात हो रही है, हिंदी के दक्षिणी गद्य की भाषा की बात हो रही है, दक्षिणी हिंदी, खड़ी बोली की नहीं। सबरस को उर्दू साहित्य की प्रथम गद्य रचना माना जाता है। इसमें तसव्वुफ के सिद्धांतों को प्रतीकात्मक, प्रतीकात्मक शैली में व्यक्त किया गया है। ठीक है, खड़ी बोली गद्य की प्रारंभिक रचनाएं और रचनाकार की देख लेते हैं। अब आगे खड़ी बोली की बात। तो जब खड़ी बोली की बात करते हैं तो चंद छंद वर्णन की महिमा अकबर के समकालीन थे कवि गंग। माना जाता है कि यह प्रथम खड़ी बोली की रचना है। भाषा योग वशिष्ठ 1741 में लिखी गई राम प्रसाद निरंजनी के द्वारा। प्रेम सागर 1800 में लिखी गई लल्लू लाल जी के द्वारा। नासिकोतोपाख्यान 1800 में लिखी गई सदल मिश्र के द्वारा। रानी केतकी की कहानी सत्रह से 1803 के बीच ईसा अल्लाह खां के द्वारा। सुख सागर 1818 में लिखी गई सदा सुख लाल जी के द्वारा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने खड़ी ग, बोली गद्य का प्रारंभ चंद छंद वर्णन की महिमा से माना।
भाषा योग वशिष्ठ की भाषा मूलतः पंजाबी ब्रजभाषा मिश्रित खड़ी बोली है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भाषा योग वशिष्ठ को परिमार्जित गद्य की प्रथम पुस्तक और राम प्रसाद निरंजनी को प्रथम प्रौढ़ गद्य लेखक माना है। एक एक लाइन को विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा, मैं पहले बता दे रहा हूं, यहां पर प्रश्न बनने की संभावना ज्यादा रहती है। खड़ी बोली गद्य के विकास में फोर्ट विलियम कॉलेज का विशेष योगदान रहा है। खड़ी बोली गद्य के विकास के आरंभिक चरण से संबद्ध चार महानुभावों के बारे में अब देख लेते हैं जो महत्वपूर्ण थे। इनको जो गद्य, खड़ी बोली गद्य को आगे बढ़ाने में जो महत्वपूर्ण योगदान था वह सदा सुखलाल, इंसा अल्लाह खां, लल्लू लाल और सदल मिश्र को जाता है। ये पुरोधा थे खड़ी बोली गद्य के। इन्हीं के द्वारा जो बढ़ाई गई परंपरा थी आगे चल के वह विभिन्न प्रकार की विधाओं में पुष्पवित और पल्लवित हुई, पुष्पित और पल्लवित होती है। वह चाहे जिस विधा में आप देखेंगे तो खड़ी बोली को आगे बढ़ाने का श्रेय इन्हीं चार स्तंभों को दिया जाता है। अगर इन्हें आप गद्य विधाओं के चार महत्वपूर्ण स्तंभ कहें तो बुरा नहीं होगा। सदा सुखलाल दिल्ली से, इंशा अल्लाह खां भी दिल्ली से, बाद में लखनऊ से, लल्लू लाल जी आगरा से, सदल मिश्र जी भी आगरा से संबद्ध थे। तो कभी-कभी हो सकता है कि आपके पास चार विकल्प दे दिए जाएं और इन चारों विकल्पों में एक तरफ ये लेखक दे दिए जाएं, दूसरी तरफ स्थान दे दिया जाए, मिलान करने को पूछ लिया जाए या कुछ भी ऐसा ही बना सकते हैं प्रश्न। महत्व की दृष्टि से श्याम सुंदर दास, रामचंद्र शुक्ल और बच्चन सिंह इन रचनाकारों को क्रम इस प्रकार रखते हैं। इन रचनाकारों का देखते हैं रामचंद्र शुक्ल जी ने कैसे रखा क्रम। सदा सुखलाल को पहले रखा, फिर इंसा अल्लाह खां को रखा, फिर लल्लू लाल को, फिर सदल मिश्र को। आपकी परीक्षा में यह क्रम भी पूछा जा सकता है कि रामचंद्र शुक्ल जी के द्वारा किस प्रकार से इन्हें क्रमबद्ध किया गया था। श्याम सुंदर दास जी क्या कहते हैं कि नहीं, पहले इंसा अल्लाह खां, फिर सदल मिश्र, फिर लल्लू लाल और फिर सदा सुखलाल। तो श्याम सुंदर दास जी का भी पूछा जा सकता है परीक्षा में इसी तरह से कि इनके जो है आप इनका बताइए कैसे इन्होंने क्रमबद्ध किया था। उसके बाद बच्चन सिंह का आता है। बच्चन सिंह क्या कहते हैं कि नहीं नहीं आप दोनों का हम नहीं मानते हैं, सदा सुखलाल पहले, फिर सदल मिश्र, फिर इंसाल्लाह खां और लल्लू लाल सबसे नीचे। तो इस प्रकार से इन तीनों के द्वारा जो निर्धारित स्थान है यह भी आप याद रखिएगा। अब चलिए आते हैं कुछ रचनाकार जो हैं महत्वपूर्ण और उनकी रचनाएं।
ये सब खड़ी बोली गद्य के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिए हैं। सदा सुखलाल जी का देखते हैं। सुख सागर खड़ी बोली में लिखी गई और मुंतखब बुत्तवारिक, मुंतख बुत्तवारिक एक और रचना है। अजीब अजीबो गरीब नाम ज्यादा याद होते हैं, ये आपको बता दूं, तो इसलिए अगर ये याद न हो तो आश्चर्य की बात है, ठीक है। तो सुख सागर खड़ी बोली में लिखी गई। इसका जो विषय था विष्णु पुराण को आधार बनाकर लिखा गया था, ठीक है। सुख सागर को विष्णु पुराण को आधार बनाकर लिखा गया। तो प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सी रचना का आधार विष्णु पुराण को लिया गया है, या निम्न में से किस रचना की विषय वस्तु विष्णु पुराण से ली गई है, या विष्णु पुराण से ली गई वस्तु कथा वस्तु पर कौन सी रचना रची गई है। कुछ भी प्रश्न घुमा फिरा के बना सकते हैं। तो तथ्य यही रहने हैं, प्रश्न पूछने का तरीका बदल जाएगा, इसलिए आपको परेशान बिल्कुल नहीं होना है। इनकी बुद्धि प्रकाश किसकी, सदा सुखलाल की पत्रिका नरूल बाजार का हिंदी रूपांतरण थी, ठीक है। इनके द्वारा एक पत्रिका बुद्धि प्रकाश, ठीक है, यह मुंत बखुत, मुंतक बुत्तवारिक, मैं तो ऐसे ही पढ़ूंगा, आप किसी भी तरह प्रोनाउंस कर सकते हैं। इनकी बुद्धि प्रकाश पत्रिका जो थी वह नरुल बाजार का हिंदी रूपांतरण थी। इंशा अल्लाह खां जी के बारे में देख लेते हैं। तो रानी केतकी की कहानी, उदयभान चरित भी कहा जाता है इसको, खड़ी बोली में लिखी गई। हिंदी की पहली मौलिक लिखित गद्य कथा माना जाता है इसे, रानी केतकी की कहानी को, ध्यान रखिएगा, जिससे खड़ी बोली गद्य साहित्य में लौकिक श्रृंगारमय प्रेमाख्यानक परंपरा का सूत्रपात होता है यहाँ, ठीक है। और यह शैली कैसी है, हास्य प्रधान है, ध्यान रखिएगा, यहां पर हास्य प्रधान व्यंग्यात्मक बातें लिखी गई हैं। लल्लू लाल जी का देख लेते हैं। सिंहासन बत्तीसी इन्होंने लिखा 1801 में खड़ी बोली भाषा में। काजिम अली की सहायता से ब्रज भाषा अनुवाद का खड़ी बोली में अनुवाद किया गया, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बैताल पचीसी 1801 में खड़ी बोली में संस्कृत के कवि शिवदास की रचना से कथा ली गई तथा मजहर अली के साथ मिलकर अनुवाद किया गया। तो ध्यान रखिएगा इस बात को भी कि यहां पर भी अनुदित हैं ये दोनों। तो हो सकता है प्रश्न यह पूछ ले कि निम्न में से कौन सी पुस्तक ब्रज भाषा से खड़ी भाषा में अनुदित है या अनुवाद किया गया है। यह दोनों प्रश्न बन सकते हैं, तो दोनों के लिए आपको तैयार रहना है। उसके बाद माधोनल 1801 में खड़ी बोली में लिखी गई। राजनीति 1802 में ब्रज भाषा में। राजनीति का जो विषय है हितोपदेश की कहानियों का अनुवाद है। देखिए फिर ध्यान रखिए एक बार, फिर अनुदित है यह।
प्रेम सागर 1810 में लिखी गई, खड़ी बोली में प्रेम सागर या नागरी दसम चतुर्भुज मिश्र द्वारा ब्रजभाषा अनुवाद में रचित भागवत पुराण के दसम स्कंद का खड़ी बोली में अनुवाद है। मैं इसलिए यहां बहुत आपको घसीट के बोला कि प्रश्न ऐसे ही बनेंगे, अभी मैंने इससे पहले बता दिया। जब इस तरह की विशेषताएं हो, किसी पौराणिक साहित्य से कथावस्तु ली गई हो या किसी भाषा विशेष से अनुवादित किया गया हो या फिर कई भाषाओं में अनुवाद किया गया हो या फिर पहली बार ऐसा कुछ किया गया हो, तो वह आपके परीक्षा के लिए प्रश्न बन जाता है। लतायफ ई हिंदी 1810 में खड़ी बोली में। इसे लल्लू लाल ने बजुआन ई रेख्ता कहा, बजुआन ई रेख्ता कहा। यह खड़ी बोली ब्रज और हिंदुस्तानी भाषा की 100 लघु कथाओं का संग्रह है। शकुंतला नाटक खड़ी बोली में, ब्रज भाषा व्याकरण 1811 में खड़ी बोली में। यही लल्लू लाल की मौलिक रचना है। सभा विलास 1815 में खड़ी बोली में, माधव विलास 1817 में ब्रज भाषा में। यह चंपू काव्य है, 19वीं शताब्दी के सामाजिक जीवन का चित्रण है। यह चंपू काव्य का अर्थ क्या होता है कमेंट करके आपको लोग बताइए, मैं पहले बता चुका हूं चंपू काव्य किसे कहा जाता है। लाल चंद्रिका 1818 में ब्रज भाषा में है लिखी गई। यह बिहारी सतसई की टीका है। अब आते हैं सदल मिश्र जी को देख लेते हैं। नासिकेतोपाख्यान या चंद्रावली दोनों नाम मिल सकता है तो परेशान नहीं होना है। खड़ी बोली में है यह। इसकी रचना यजुर्वेद के आधार पर, क्या बात है, देख रहे हैं, यजुर्वेद के आधार पर कठोपनिषद में वर्णित नचिकेता की कथा को आधार बनाकर की गई है। तो यहां ध्यान रखिएगा, यह भी आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से बड़ा ही महत्वपूर्ण है। रामचरित्र 1806 में रामचरित्र आध्यात्म रामायण पर आधारित है। हिंदी पर्शियन वोकेबुलरी, ठीक है, वाक्यबुलरी अठारह सौ नौ वोकैब है एक तरह से, यह भी सदल मिश्र के द्वारा लिखी गई। आचार्य शुक्ल के अनुसार खड़ी बोली गद्य के विकास के आरंभिक चरण से संबद्ध चार महानुभावों को इनके अलग अलग देख लेते हैं, क्या कैसे कहा इन्होंने किसके बारे में, क्योंकि जब आचार्य शुक्ल किसी के बारे में कहें तो वह महत्वपूर्ण हो जाता है। मुंशी सदा सुखलाल नियाज संस्कृत मिश्रित हिंदी को उर्दू वाले भाषा कहते थे, जिसका चलन उर्दू के कारण कम होते देख मुंशी सदा सुखलाल ने इस प्रकार खेद प्रकट किया था।
रस्मो रिवाज भाखा का दुनिया से उठ गया। रस्मो रिवाज भाखा का दुनिया से उठ गया। क्यों? क्योंकि भाखा किसे कहते थे? भाखा भाषा, संस्कृत मिश्रित हिंदी को उर्दू वाले भाखा कहते थे। ठीक है, मुंशी जी ने हिंदुओं को शिष्ट बोलचाल की भाषा ग्रहण की, उर्दू से अपनी भाषा नहीं ली। ठीक है, वे एक भगवत भक्त आदमी थे। तो उन्होंने कहा कि भाई हम संस्कृत निष्ठ जो भाषा है हम उसको ना चयन करें, जिसमें हमारे पुराण लिखे गए, जिसमें हमारी पोथियां ग्रंथ लिखे गए। इंसा अल्लाह खां, इनके बारे में क्या कहते हैं? इंसा का उद्देश्य ठेठ हिंदी लिखने का था। ठेठ हिंदी जो अनपढ़ लोग बोलते हैं, जो हिंदी गांव देहात के लोग बोलते हैं, जिसमें हिंदी को छोड़कर और किसी बोली का पुट न रहे। माफ करिए, यहां मैंने अनपढ़ शब्द इस्तेमाल कर दिया, उसके लिए गलती है मेरी, क्षमा मांगता हूं। देखिए, जो गांव के लोग बोलते हैं, जो देसी लोग बोलते हैं, ठीक है, ये ज्यादा बेहतर शब्द होगा उस, उनके लिए। इन्होंने अपनी भाषा को तीन प्रकार के शब्दों से मुक्त रखने की प्रतिज्ञा की। तीन प्रकार से वे कौन से शब्द? बाहर की बोली, मतलब मैं अपने रचना में अरबी, फारसी, तुर्की शब्दों का प्रयोग नहीं करूंगा। दूसरा, गंवारी, ब्रज भाषा और अवधी, ये इन शब्दों का, इन भाषाओं का इसमें समावेशन ये नहीं करेंगे। और तीसरा, भाखापन, संस्कृत के शब्दों का मेल यह नहीं रखेंगे, ऐसा इनकी प्रतिज्ञा थी। लल्लू लाल जी के बारे में देख लेते हैं। संस्कृत के विशेष जानकार तो ये, ये जान नहीं पड़ते हैं, पर भाषा कविता का अभ्यास इन्हें, भाषा कविता का अभ्यास इन्हें थी। उर्दू भी कुछ जानते थे, पर लल्लू लाल की भाषा कृष्णोपासक व्यासों की सी ब्रज रंजित खड़ी बोली है। ध्यान रखिएगा, ब्रज भाषा में सनी हुई एकदम से। सम्मुख जाए, सरिनाथ, सोई, भय, कीजय, निरख, लीजो, ऐसे शब्द बराबर प्रयुक्त हुए हैं। सदल मिश्र की बात करें अगर, इन्होंने व्यवहारोपयोगी भाषा लिखने का प्रयत्न किया। व्यवहारोपयोगी मतलब व्यवहार में जिस भाषा का प्रयोग सामान्य रूप से होता है, जहां तक हो सकता है खड़ी बोली का ही व्यवहार किया है, पर इनकी भाषा भी साफ सुथरी नहीं है। ब्रज भाषा के कुछ रूप हैं और पूर्वी बोली के शब्द तो स्थान स्थान पर मिलते हैं। फूलन के बिछौने, चौह दिश सुनी, सोनहु के थम, सोनहन के थम आदि प्रयोग ब्रज भाषा के हैं। यहाँ मतारी, बरते थे, जड़ाई, बाजने लगा, जौन आदि पूर्वी शब्द हैं। तो इन शब्दों का इन्होंने अपने रचनाओं में धड़ल्ले से प्रयोग किया है।
गद्य की एक परंपरा चलाने वाले उपयुक्त चार लेखकों में से, उपरोक्त चार लेखकों में से आधुनिक हिंदी का पूरा पूरा अभ्यास मुंशी सदा सुखलाल और सदल मिश्र की भाषा में मिलता है। व्यवहार उपयोगी इन्हीं की भाषा ठहरती है। इन दो में मुंशी सदा सुखलाल की साधु भाषा अधिक महत्व की है। मुंशी सदा सुखलाल ने लेखनी भी चारों में पहले उठाई, अतः गद्य का प्रवर्तन करने वालों में उनका विशेष स्थान समझना चाहिए। खड़ी बोली गद्य का प्रवर्तन, अगर ऐसे बात करते हैं तो क्या माना जाएगा? संवत 1860, मतलब सन की बात करें तो 1803 लगभग हिंदी गद्य का प्रवर्तन तो हुआ, पर उनके साहित्य की अखंड परंपरा उस समय से नहीं चली। साहित्य के योग्य सुव्यवस्थित भाषा में लिखी कोई पुस्तक संवत उन्नीस सौ इक्यावन मतलब अठारह सौ छियानवे के पूर्व की नहीं मिलती। संवत 1860 और 1915 के बीच का काल गद्य रचना की दृष्टि से प्रायः शून्य ही मिलता है। संवत 1914 के बलवे के पीछे ही हिंदी गद्य साहित्य की परंपरा अच्छी तरह चली। अब देखते हैं राजा शिव प्रसाद सिंह और राजा लक्ष्मण सिंह। खड़ी बोली गद्य के आरंभिक दौर में सदा सुखलाल नियाज प्रभृति चार महानुभावों के साथ राजा शिव प्रसाद और राजा लक्ष्मण सिंह का स्मरणीय योगदान रहा। शिव प्रसाद सितारे हिंद भारतेंदु के गुरु थे, ध्यान रखिएगा। हिंदी उर्दू विवाद से संबंधित मत, हम लोगों को जहां तक बन पड़े चुनने में उन शब्दों को लेना चाहिए जो आम फहम और खान पसंद हो, अर्थात जिनको ज्यादा आदमी समझ सकते हैं और जो यहाँ के पढ़े लिखे आलिम फाजिल पंडित विद्वानों की बोलचाल में छोड़ दिए गए हैं, ऐसा कहा जाता है। शिव प्रसाद सिंह जी का कहना था। हमारे मत में हिंदी और उर्दू दो नई दो बोली न्यारी न्यारी हैं। हमारे मत में हिंदू और हिंदी और उर्दू दो न्यारी न्यारी हैं बोलियां। हिंदी इस देश के हिंदू बोलते हैं, उर्दू है हम के मुसलमान, और फारसी पढ़े हुए हिंदुओं का बोल चाला बोल चाल है, मतलब वहां बहुत ज्यादा प्रभाव नहीं है। राजा लक्ष्मण सिंह इनके बारे में कहते हैं। अरबी फारसी मिश्रित हिंदी के हिमायती डॉक्टर राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद है, डॉक्टर नहीं केवल यहाँ पे राजा है। संस्कृत निष्ठ शुद्ध हिंदी के हिमायती राजा लक्ष्मण सिंह रहे हैं। यहां पर हमने देखा संस्कृत निष्ठ शुद्ध हिंदी के हिमायती राजा लक्ष्मण सिंह। और देखते हैं राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद की अन्य रचनाएं क्या हैं। देखिए, राजा भोज का सपना, आलसियों का कोड़ा, इतिहास तिमिरनाशक, मानव धर्मसार भाषा का इतिहास, वीर सिंह का वृत्तांत, उपनिषद सार, राजा के पुराने जमाने का हाल, भूगोल हस्तामलक, वामा मनोरंजन, सिखों का उदय और अस्त इसमें बताया गया वामा मनोरंजन में। राजा लक्ष्मण सिंह, शकुंतला, रघुवंश अठारह सौ अठहत्तर में कालिदास की रचना का अनुवाद है रघुवंश। मेघदूत, रघुवंश उनका भी एक कृति है, ध्यान रखिए, मेघदूत और जो है रघुवंशम दोनों उनकी भी कृति है कालिदास जी की। अब यहाँ पे स्टार लगा हुआ है, मैंने पहले बताया था कहाँ पे स्टार, यहाँ पे देख रहे हैं आप, क्योंकि यहाँ पर स्टार आ चुका है। यह है वीर सिंह का वृत्तांत। वीर सिंह का वृत्तांत स्टार लगाए तो यहाँ क्या है, यह संग्रह पुस्तिका जो स्कूली बच्चों के लिए लिखी गई थी। तो हो सकता है प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी पुस्तिका विशेषतः बच्चों, स्कूली बच्चों के लिए लिखी गई थी। फोर्ट विलियम कॉलेज, खड़ी बोली गद्य के विकास में जिन संस्थाओं ने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की उनमें से एक फोर्ट विलियम कॉलेज भी था। इसकी स्थापना 10 जुलाई 1800 ईस्वी में कोलकाता के गवर्नर वेलेजली ने युवा सिविल सेवकों को प्रशिक्षित करने के लिए की थी। वेलेजली का मानना था कि सिविल सेवकों को स्थानीय भाषा, संस्कृति आदि का ज्ञान होना चाहिए, जो आपका आयोग 2011 में समझा। यहाँ हिंदी, मराठी, गुजराती, तमिल आदि देसी भाषाओं में पुस्तकें अनुदित होती थी। हिंदी हिंदुस्तानी विभाग के अध्यक्ष जॉन गिलक्राइस्ट थे। गिलक्राइस्ट ने 19 ग्रंथों की रचना की, a dictionary of English and Hindustani, a grammar of Hindustani language में गिलक्राइस्ट ने हिंदी, उर्दू, रेख्ता और हिंदुस्तानी को समानार्थी माना। उर्दू तथा भाखा हिंदवी के लिए अलग मुंशी नियुक्त हुए। भाखा मुंशियों के रूप में लल्लू लाल और सदल मिश्र की नियुक्ति हुई। अन्य बिंदुओं को देखते हैं। 1809 ईस्वी में विलियम केरे ने बाइबिल का हिंदी अनुवाद नए धर्म नियम शीर्षक से किया। नए धर्म नियम। 1809 ईस्वी में हेनरी मार्टिन ने बाइबिल का अनुवाद हिंदी तथा उर्दू दोनों भाषाओं में किया था। खड़ी बोली गद्य के विकास में पत्र एवं पत्रिकाओं की भी महती भूमिका रही, जिसका विस्तृत परिचय हिंदी पत्रकारिता वाले खंड में दिया गया। ठीक है, आगे हम उसमें देखेंगे। अब देखते हैं नाटक। अब देखते हैं नाटक। नाटकों को देख लिए, तब चूंकि गद्य देख लिए, अब गद्य की पहली विधा यहां देखेंगे नाटक। नाटक के बारे में देख लेते हैं पहले। नाटक का काव्य एक महत्वपूर्ण और प्राचीनतम रूप है नाटक काव्य का। ठीक है, भरत मुनि ने नाट्य शास्त्र में नाट्य को नाट्य वेद या पंचम वेद कहा है, तो यह भी पूछा गया है कई दफा ये परीक्षाओं में। भरत मुनि के समय नाटक के अवयव इस प्रकार थे: नट, यानी कि हीरो, नटी यानी कि हीरोइन, नृत्य वाद्य, संगीत संवाद, ठीक है, कथा वस्तु और रंगमंच। ये क्या है? ये अनिवार्य तत्व हैं जिनसे मिलकर एक नाटक का निर्माण होता है। रामायण तथा महाभारत जैसे पौराणिक महाकाव्यों में भी नाटक का उल्लेख मिलता है। संस्कृत नाटकों में नाटक को दृश्य काव्य कहने की परंपरा है। ऐसे में प्रमुख रूप से नाट्य रूप प्रचलित थे, उन्हें दस रूपक तथा उपरूपक की श्रेणी में रखा गया। दस रूपक के दस तथा उपरूपक के अठारह भेद माने जाते हैं। दस रूपक के दस भेद इस प्रकार हैं: नाटक, प्रकरण, भाण, व्यायोग, संवकार, डिम, इहामृग, अंक, वीथी और प्रहसन। उपरूपक के अठारह भेद हैं: नाटिका, त्रोटक, गोष्ठी, सट्टक, नाट्यरासक, प्रस्थान, उल्लाप्य, काव्य, प्रेक्षणा, रासक, संलापक, श्रीगदित, श्री रासिका भी कहते हैं इसे, सिंपक, विलासिका, दुर्मल्लिका, प्रकरणिका, हल्लिसा, भणिका। ठीक है, ये उपरूपक के अठारह भेद हैं, ध्यान रखिएगा। अब देखते हैं यहां नाटक। जब हम नाटक की बात करते हैं तो मूल रूप से इसे दो भागों में बांटा जा सकता है, भारतीय साहित्य शास्त्र के अनुसार और पाश्चात्य साहित्य शास्त्र के अनुसार। क्योंकि हम अभी इससे पहले से देखते आ रहे हैं कि इसी समय पाश्चात्य साहित्य का प्रभाव भी हमारे कवियों पे, लेखकों पे, आचार्यों पे पड़ा। तो क्या हुआ, स्वभावतः जो सत्ता वर्ग होता है, सत्ता वर्ग के संस्कृति का, सभ्यता का, भाषा का प्रभाव स्वाभाविक रूप से शासित वर्ग पर पड़ता है। तो जो शासित वर्ग होता है, यानी कि जिस पर शासन किया जाता है, उसकी अपनी संस्कृति का लोप या नाश हो जाता है। और शासक वर्ग का ऐसा प्रयास रहता है कि ऐसा हो, मतलब वह चाहता है कि जो शासित वर्ग है, जब तक उसकी संस्कृति सभ्यता का नाश नहीं होगा तब तक हम प्रॉपर उस पर, तब तक विधिवत रूप से हम उस पर शासन नहीं कर सकते हैं। तो क्या हुआ, अंग्रेज आए तो न केवल इन्होंने धन का शोषण किया, बल्कि हमारा सांस्कृतिक शोषण भी इन्होंने किया। हमारे सांस्कृतिक महत्व को, हमारे सांस्कृतिक गर्व को इन्होंने तोड़ने का प्रयास किया। ठीक है, तो क्या किया, इसके बावजूद हमारा जो अपना भारतीय तत्व था, भारतीय साहित्य शास्त्र, वह मजबूती के साथ खड़ा रहा इनके सामने। इनके पाश्चात्य साहित्य के अनुसार कितने तत्व होते हैं नाटक के, यहां देखिए, वस्तु होगी, पात्र होगा, कथोपकथन होगा, देश काल होगा, उद्देश्य होगा और शैली होगी। इतने यहां इनके यहां दिखा रहे हैं। हमारे यहां क्या होगा, वस्तु, कथानक।
नेता या पात्र और रस। नेता और पात्र में भी हमारे यहां क्या होता है, नेता पात्र मतलब अभिनेता, यह भी चार प्रकार का होता है। देखिए इनके यहां कुछ बताया गया है, कुछ भी नहीं, इन लोगों को पता ही नहीं है, क्या जाने। हमारे यहां बताया गया है नेता पात्र कितने प्रकार का, धीरोदात्त, गंभीर, धीर प्रशांत, धीर ललित और धीरोद्धत। ठीक है, धीरोद्धत, इतने प्रकार के हीरो होते हैं हमारे यहां। ठीक है, कथा वस्तु के विकास में पांच सोमान माने गए, सोपान माने गए हैं, मतलब पांच चरण। कैसी? प्रस्तावना, पहले तो परिचय दिया जाता है ना किसी चीज का, जैसे संविधान में प्रस्तावना है, प्रियम्बल है, वैसे ही किसी कथा वस्तु का, किसी भी हम बात करें नाटक की, तो पहला क्या होगा, प्रस्तावना, उसके बाद कार्य विकास, उसके बाद संघर्ष की पराकाष्ठा, उसके बाद नियति और अंत में समाप्ति। ये पांच सोपान बताए गए हैं किसी भी नाटक या कथानक के। अब कथाओं के प्रकार देख लेते हैं, कथाएं कितने प्रकार की होती हैं। यह विभाजन पांच आधारों पर किया गया है। कैसे? अभिनय की दृष्टि से कथाओं के प्रकार में अगर देखेंगे तो जब अभिनीत किया जाता है, एक्टिंग की जाती है, तो उस आधार पर दो तरह के हैं। कौन से? दृश्य और श्रव्य। एक तो नाटक जैसे होता है, रेडियो पर भी होता है, आप रेडियो पर भी सुनते होंगे। आज से पंद्रह साल बीस साल पहले जब इतना मल्टीमीडिया सेट नहीं हुआ करता था, नेट इतना सस्ता नहीं था, फोर जी नहीं हुआ करता था, एंड्रॉयड हर किसी के हाथ में नहीं होता था, तो क्या होता था, रेडियो एफएम पे तमाम प्रकार की कथाएं आती थी। आ, मैं सुनता था, एक हवा महल प्रोग्राम आता था, तेनाली के तीर प्रोग्राम आता था। आप में से बताइएगा कमेंट करके कितने लोगों ने सुना है, ठीक है। तो इसमें क्या होता था, कहानी बताई जाती और इतने अच्छे अंदाज में बताई जाती थी कि लगता था कि नहीं यार हम तो वहां बैठे हुए हैं, ठीक है। तो वैसी परिस्थिति में क्या होता था, मजा आ जाता था पूरा, और सुनते सुनते आदमी ने कब बीत जाता था, आधे घंटे, एक घंटे, पंद्रह मिनट, पता ही नहीं चलता था। संवाद के आधार पर कथाओं के प्रकार देखते हैं। सर्वश्राव्य मतलब सभी को जो सुनाई देगा, स्वगत मतलब जो आदमी स्वयं में कह रहे हैं, और नियत श्राव्य मतलब एक निश्चित तक सुनना है, उसके बाद नहीं सुनना है। लोकवृत्त के आधार पर कथाओं के प्रकार की बात करें तो प्रख्यात, उत्पाद्य और मिश्र, ठीक है। प्रसिद्ध यानी कि जो पहले से हैं और जो बनाई गई हैं, और मिश्र मतलब इन दोनों को मिला के। फल प्राप्ति के आधार पर कथाओं के प्रकार आधिकारिक यानी कि मूल, प्रासंगिक यानी कि गौण। कथा विन्यास के आधार पर कथाओं के प्रकार देखते हैं। कार्यावस्था, आरंभ, प्रयत्न, प्रत्याशा, नियताप्ति, फलागम। अर्थ प्रकृति के आधार पर बीज, बिंदु, पताका, प्रक्रिया और कार्य। संधि, मुख, प्रतिमुख, गर्व, विमर्श और निर्वहन।
नायिका भेद की अगर बात करते हैं, संस्कृत नाटकों में नायिका का स्थान महत्वपूर्ण है। नाटिका इत्यादि में तो नायिका का विशेष महत्व होता है। यह मुख्य रूप से तीन प्रकार की होती है। देखिए आगे ने नायिका भेद में मुख्य रूप से तीन प्रकार की बात कर रहा हूं। आ, मैंने पहले बोला था अपने TELIGRAM ग्रुप पे, जब मैं वहां पे क्विज कराता हूं तो वहां मैंने बोला था सोलह प्रकार की नायिका। तो आप लोग यहाँ परेशान मत होइए, अक्सर आपने तो सोलह बोला था, यहाँ तीन बताया जा रहा है। तो वह बिहारी के रीतिकालीन का जो है नायिकाओं की बात कर रहा हूं मैं। यहाँ तीन प्रकार के नाटक, मुख्य तीन प्रकार की नायिकाएं। स्वकीया, यह नायक की पत्नी होती है। परकीया, वह नायिका जो नायक की पत्नी नहीं होती है, ठीक है, एक तरह से प्रेमिका कह सकते हैं। सामान्य, वह नायिका जो वेश्या या गणिका होती है। अब जो स्वकीया है यह भी तीन भागों में विभाजित की गई है। मुग्धा, यह प्रेम कलाओं से अज्ञात होती है, इन्हें प्राप्त यौना भी, यौनवा, यौवना भी कहा जाता है। मतलब ये प्रेम की कलाएं, इन्हें ज्यादा कुछ जानकारी नहीं होती। मैं कुछ शब्दों का प्रयोग नहीं करूंगा, हल्के शब्दों का, आप लोग समझ लीजिए कि जिन्हें कुछ भी जानकारी नहीं होती। मध्या, यह नायक के प्रतिकूल व्यवहार पर क्रोधित होती है, इन्हें संप्राप्तता भी कहा जाता है। संप्राप्तता रूप्य कामा, संप्राप्यता रूप्य कामा, कमाल की बात है, देख रहे हैं कितने विभाजन है। प्रौढ़ा या प्रगल्भा, यह प्रेम कलाओं में पूर्णतः निपुण होती हैं, ठीक है, प्रेम कलाओं में पूर्णतः ये परिपक्व होती हैं। अब देखते हैं जब हम बात करते हैं रूप्य कामा की, संप्राप्तता रूप्य कामा, तो यह भी तीन प्रकार के हैं, धीरा, अधीरा, ठीक है, और धीरा धीरा। अब जब प्रौढ़ प्रगल्भा की बात करते हैं तो इसमें भी वही आते हैं तीन, धीरा, अधीरा और धीरा धीरा। तो यह विभाजन भी कभी-कभी पूछा जा सकता है, तो आप लोग इसके लिए भी तैयार रहिएगा। संस्कृत नाटकों में स्वकीया नायिका के कुल तेरह भेद बताए गए हैं। नायिका की दशा के अनुसार उनके भेद, देख रहे हैं कितनी बारीकी से बताया गया है। और क्या था पाश्चात्य में हमने देखा ना, सीधा सीधा बोल दिए ऐसे ऐसे ऐसे। तो हमारे यहां शास्त्र विधिवत तरीके से हर चीज की चर्चा करते हैं। कमाल की बात बताऊं आपको मैं, विश्व के किसी धर्म ग्रंथ को आप उठा के देख लीजिए, सिवाय भारतीय जो भारत के अपने हैं, जैसे सिख धर्म हुआ, जैन धर्म हुआ, बौद्ध धर्म हुआ, हिंदू धर्म हुआ, इन इनका संबंध जीवन से है, जीवन दर्शन से है। बाकी किसी का उठा के आप बताइए भला, नहीं है। और जैन, सिख, बौद्ध सभी हिंदू धर्म से ही निकले हुए हैं, सनातन धर्म से ही निकले हुए हैं, और इन्हीं से निकलने के बाद कुछ अपनी विशेष विशेष खासियत बनाते हुए चले गए हैं।
तो कितना जटिल रहा और कितना वैज्ञानिक है, आप कल्पना करिए। हमारा धर्म किसी को मारना नहीं सिखाता। हमारे धर्म में हमारे प्रभु सौम्य भी हैं तो रौद्र भी हैं। इसका यह मतलब नहीं है कि हमारा धर्म मारना नहीं सिखाता तो रक्षा करना नहीं सिखाता, रक्षा करना भी सिखाता है अगर आवश्यकता पड़ी तो। अब नायिका की दशा की अगर बात करें तो स्वाधीन पतिका, वासक सज्जा, विरहोत्कंठिता, खंडिता, कलहांता, कलहांतरिता, विप्रलब्धा, प्रोषित पतिका, अभिसारिका। नायिका के गुणों के भेद। नायक के समान ही नायिका के गुणों तथा उनके भेदों का वर्णन संस्कृत साहित्य में प्राप्त होता है। इन्हें भूषण या अलंकार कहते हैं। इनकी संख्या कितनी है? बीस है। ये गुण दिए गए हैं यहाँ। अब देखते हैं गुण बीस कौन कौन से हैं। शारीरिक गुण कौन से हैं? भाव, हाव और हेला। अयत्नज कौन है? अयत्नज शोभा, कांति, दीप्ति, माधुर्य, प्रगल्भता, औदार्य और धैर्य। स्वभाव, लीला, विलास, विक्षिति, विभ्रम, किलन किलकिंचित, मोट्या मोटाय मोटाइत, मोटा से मत लीजिएगा इसको, कुट्टमित, वित्वोक, ललित और विहित विहित। इतना पूछा नहीं जाएगा, केवल आपकी विद्वता के लिए बता दे रहा हूं क्योंकि आप एक शिक्षक बनने जा रहे हैं बस। अभिनय के प्रकार, अभिनय के प्रकार, अभिनय नाट्य प्रयोगों का प्राण तत्व होता है। भाई अगर किसी नाटक में अभिनय ही गंदा हो तो कितना भी बढ़िया लिखा गया हो कथानक को किसी काम का नहीं है। अभिनय के द्वारा ही नाटक बनता है और उसी से सहृदय को रस की अनुभूति होती है। अभिनय कितने प्रकार का होगा? अब देखिए, धर्मी और अभिनय। धर्मी अभिनय क्या आधार और अभिनय अभिनय का प्रस्तुतिकरण हो गया। अब धर्मी को देखते हैं तो दो भागों में बांटा गया, लोकधर्मी यानी कि लोक प्रचलन पर आश्रित, नाट्यधर्मी नाट्य सिद्धांतों पर आश्रित। अभिनय की बात करेंगे तो आंगिक, वाचिक, सात्विक, आहार्य। ठीक है, आंगिक की बात करें तो इसको तीन भागों में बांटा गया, मुखज, शरीर, चेष्टाकृत। मुखज का मतलब सिर, नेत्र, तारा, पुट, भ्रा, नासा, अधर, कपोल, चिबुक, मुख, ग्रीवा, इनका इस्तेमाल करना ज्यादा ज्यादा। शरीर में हस्त, वक्ष, पार्श्व, कटि, पाद, उदर, उरु, जंघा। देखिए इन सब का प्रयोग अगर आप देखेंगे तो अगर आपने कभी साउथ के जो क्लासिकल डांस होते हैं अगर आप उनको देखे होंगे कभी तो आपको समझ में आ जाएगा। वहां पे देखिए आप तो कैसे कमर को बेंड किया जाता है, कैसे झुकाया जाता है, कैसे हिप को उठाया जाता है, नितंब स्थल को, वक्ष स्थल को कैसे आगे रखा जाता है, कैसे हाथों को विभिन्न प्रकार की दशाएं बनाई, हाथों को विभिन्न प्रकार की मुद्राओं में घुमाया जाता है, चेहरे की भौं, आंख, इन सब का कैसे आ, जैसे कैसे इनमें जो है कहा जाए तो कैसे इनमें हलचल कराया जाता है, ये सारी चीजें देखने को मिलती हैं। नाटक की वृत्तियों का परिचय। वृत्ति शब्द की निष्पत्ति वृत्त धातु से, धातु में तीन प्रत्यय के योग से हुई है। नाटक के प्रयोग में वृत्तियों का योगदान अत्यंत महत्वपूर्ण है। भरत में, भरत ने दस रूपकाध्याय में वृत्ति को काव्य की जननी कहा है। वृत्तियां चार प्रकार की होती हैं, भारती, कौशिकी, आरभटी और सात्वती। रंगमंच की अगर बात करें तो रंगमंच एक ऐसा स्थान है जहां नाटक को जीवन प्राप्त होता है। रंगमंच में नाटक को जीवन प्राप्त होता है। कैसे? क्योंकि नाटक का मूल क्या है? अभिनय। नाटक की जान क्या है? अभिनय। और अभिनय कहां होगा? रंगमंच पे। रंगमंच मतलब स्टेज मान के चलिए, आप लोग ना समझ पा रहे हो तो स्टेज, प्लेटफॉर्म। और अगर वही नहीं रहेगा तो आप बहुत नाटक बढ़िया लिखते, क्या मतलब निकलेगा? ठीक है। कलात्मक रंगमंच नाटक को अतिरिक्त आयाम प्रदान कर उसे कई गुण जीवंतता, कई गुणा जीवंतता प्रदान करते हैं। अब इसे कैसे, जैसे उदाहरण के लिए अभिज्ञान शाकुंतलम का अभिनय होना है, ठीक है, अभिज्ञान शाकुंतलम का। अब आप क्या करिए, बिल्कुल मॉडर्न एकदम से जो है मॉडर्न स्टेज सजा दीजिए, लाइटिंग कर दीजिए, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें दिखा दीजिए, उसके बाद कार दिखा दीजिए, पक्की सड़कें दिखा दीजिए। एक तो यह स्टेज हो गया, यह रंगमंच हो गया। दूसरा क्या हुआ, ऐसा आपने प्लेटफॉर्म स्टेज बनाया जिसपे नदी और जंगल, पेड़ पौधे, जानवर, इनका दृश्य दिख रहा है, आश्रम, कुटिया। तो यह ज्यादा उत्तम होगा या यह ज्यादा उत्तम होगा शहरी वातावरण का? ऑब्वियसली आश्रम वातावरण का। क्यों? क्योंकि अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक का विषय ही ऐसा है कि वह उसी परिदृश्य पे अच्छा दिखेगा। नाट्य रचना और नाट्य प्रदर्शन एक दूसरे से भिन्न नहीं है। रचना और प्रदर्शन, रंगमंच और नाटक का विकास एक दूसरे से अंतर संबंधित है। भरत मुनि ने तीन प्रकार की रंगशाला का उल्लेख किया है, विकृष्ट यानी कि आयताकार, चतुरस्त्र यानी कि वर्गाकार, और त्रयस्त्र यानी कि त्रिकोण। इस तरह की रंगशालाएं हो सकती। तो पूछ सकता है कितने प्रकार की रंगशाला रंगमंच की कल्पना की गई है। रंगमंच के तीन भाग होते हैं। अगर कोई रंगमंच है तो उसके तीन भाग होंगे। रंगपीठ, रंगमंच का अगला भाग जहां नाटक खेला जाता है, जैसे ये आपने देखा होगा आप लोगों में से रामलीला, रासलीला। अच्छा कितने लोग कमेंट करके आप बताइए कितने लोगों ने रामलीला खूब जम के देखा है, ठीक है, या रासलीला देखा है आप लोगों ने, ठीक है, तो इसको कमेंट करके बताइए। उसके बाद अगला रंग शीर्ष, रंगमंच का पिछला हिस्सा जहां नेपथ्य तथा दो प्रवेश द्वार होते हैं। कहां? इस हिस्से को नेपथ्य कहा जाता है। जैसे यह स्टेज हो गया, यहां पर परफॉर्म किया जा रहा है एक्टर्स के द्वारा, एक्टर्स के द्वारा, और यहां पीछे क्या होता है कि वो अपना मेक, मेकअप वगैरह करते हैं, तैयार होते हैं। तो यहां से जाने का एक द्वार होता है, एक इधर से जाने का द्वार होता है, ठीक है। इसे क्या कहा जाता है? नेपथ्य तथा दो प्र, ये प्रवेश द्वार यहाँ पे होते हैं नेपथ्य से। नेपथ्य का मतलब ये पर्दा पीछे वाला, ठीक है, इस पर्दे को पीछे वाले को नेपथ्य कहा जाता है।
नेपथ्य क्या है? रंग शीर्ष के पीछे का वह भाग जिसे दर्शक नहीं देख सकता, ये वाला हिस्सा ये नेपथ्य है। हिंदी रंगमंच सामान्य परिचय, इसकी बात करें, हिंदी रंगमंच का प्रारंभ अठारह सौ तिरपन में नेपाल के भटगांव में अभिनीत विद्या विलाप नाटक से माना जाता है। ध्यान रखिएगा, ये सब बातें बहुत महत्वपूर्ण है। हिंदी रंगमंच का नवोत्थान अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में स्थापित अल्फ्रेड नाटक मंडली से हुआ, जिसे भारतेंदु और राधा कृष्ण दास के नाटकों का मंचन प्रस्तुत किया गया। जब देखिए बहुत देखा गया कि पाश्चात्य प्रभाव दिखता जा रहा है, हमारी संस्कृति हमारी सभ्यता सब लोप होता जा रहा है। क्यों? पाश्चात्य पर आधारित जो नाटक बनाते थे न वे शास्त्रीय मानदंडों का ध्यान रखते थे न कुछ। तब जाके भारतेंदु हरिश्चंद्र जैसा प्रतिभाशाली व्यक्ति यहाँ इसमें शामिल हो जाते हैं। ठीक है, राधे श्याम कथावाचक अल्फ्रेड नाटक मंडली के प्रमुख नाटककार थे। बॉम्बे कलकत्ता की रंग मंडलियों जैसे मॉडर्न थिएटर के एकीकरण से हिंदी रंगमंच का अभूतपूर्व विकास हुआ। हिंदी में के अव्यावसायिक रंगमंच का सूत्रपात अठारह सौ अड़सठ में बनारस थिएटर के साथ हुआ। अठारह सौ चौरासी में बनारस के नेशनल थिएटर की स्थापना हुई। भारतेंदु के अंधेर नगरी का प्रथम मंचन नेशनल थिएटर ने ही किया। हिंदी रंगमंच के विकास में भारतेंदु नाटक मंडली 1906 की महत्वपूर्ण भूमिका मानी जाती है। इस मंडली ने लगभग डेढ़ दर्जन नाटकों का मंचन किया, जिनमें सत्य हरिश्चंद्र, सुभद्रा हरण, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी प्रमुख हैं। हिंदी रंगमंच के विकास में बलिया नाट्य सभा नाट्य समाज अठारह सौ चौरासी में भूमिका महत्वपूर्ण थी इनकी। अठारह सौ चौरासी ईस्वी में यहीं पर भारतेंदु जी ने नाटक पर एक लंबा व्याख्यान दिया था। कहां पर? बलिया। उसी समय सत्य हरिश्चंद्र तथा नील देवी नामक नाटकों का मंचन किया गया। हिंदी रंगमंच के विकास में IPTA, Indian People's Theatre Association का महत्वपूर्ण है नाम। स्थापना 25 मई उन्नीस सौ तिरालीस को बॉम्बे में आजादी की लड़ाई विश्वव्यापी फांसीवाद विरोधी आंदोलन के गर्भ से हुई। अली सरदार जाफरी, कैफी आजमी, बलराज साहनी, राघवेंद्र रघुवंशी, रामविलास शर्मा, रांगेय राघव, ख्वाजा अहमद अब्बास, उपेंद्र अश्क जैसे साहित्यकार, आलोचक, अभिनेता इससे जुड़े हैं। उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में पृथ्वीराज कपूर ने पृथ्वी थिएटर की नींव रखी। इसकी स्थापना कर उन्होंने हिंदी रंगमंच को एक राष्ट्रीय स्वरूप प्रदान किया। भारत में रंगमंच के विकास को देखते हुए संगीत नाटक अकादमी द्वारा अप्रैल उन्नीस सौ उनसठ में राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय की स्थापना की। इसके प्रथम निदेशक इब्राहिम अलकाजी ने हिंदी नाट्य और रंगमंच को नगण्य व उपेक्षित स्थिति से ऊपर उठाकर बड़े फलक पर प्रतिष्ठित करने का उल्लेखनीय कार्य किया। हिंदी रंगमंच के विकास में महत्वपूर्ण घटना कहानी के रंगमंच का उदय है, यानी कि स्टेज का। कहानियों को ज्यों का त्यों मंचित करने का आरंभ देवेंद्र राज अंकुर ने किया।
उन्होंने 1975 ईस्वी में राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय के रंगमंडल हेतु निर्मला वर्मा की तीन कहानियां रंगमंचन हेतु धूप का टुकड़ा डेढ़ इंच ऊपर और वीक एंड की मंचीय प्रस्तुति तीन एकांत शीर्षक से करवाई। नुक्कड़ नाटक की अगर बात करें तो नुक्कड़ नाटक क्या होता है, हमने इससे पहले भी एक बार जिक्र किया है इसका। नुक्कड़ नाटक 1975 से चौरासी के दशक में एक आंदोलन के रूप में उभर कर आया। आम जनता तक अधिक व्यापक पहुंच सुनिश्चित करने हेतु और एक आम बोलचाल की भाषा में जन समस्याओं को संबोधित करने की जरूरत ने नुक्कड़ नाटकों के प्रयोग को अपरिहार्य बना दिया। इसी से लोक नाटकों की तरह लचीलापन और परिवर्तनशीलता इसकी खासियत है। ब्रेख्त और ग्रोटोव्स्की के विचार और पश्चिम के स्ट्रीट थिएटर ने भी हिंदी में नुक्कड़ नाटकों के मंचन को प्रेरणा दी। दिल्ली में नुक्कड़ नाटक को लोकप्रिय बनाने में सफदर हाशमी की भूमिका अविस्मरणीय रही है। अब देखते हैं थोड़ा सा हिंदी नाटक का सामान्य परिचय। मुख्य रूप से जो नाटक का प्रारंभ करेंगे प्रसाद जी को ध्यान में रख के, जयशंकर प्रसाद जी को, जैसे हमने इससे पहले देखा भारतेंदु जी को हमने ध्यान में रख के किया था, कहानी में भारतेंदु, कहानी में मुंशी प्रेमचंद जी को कर रखे करेंगे। यहां पर नाटकों में हम जयशंकर प्रसाद जी को केंद्र में रख के विभाजन करेंगे। तो उससे पहले कुछ और देखते हैं, सामान्य परिचय देख लें। हिंदी नाटक के संदर्भ में शुक्ल जी का मत है, विलक्षण बात यह है कि आधुनिक गद्य साहित्य की परंपरा का प्रवर्तन नाटकों से हुआ। हिंदी के प्रथम नाटक के संबंध में विद्वानों मतभेद है। यहां देखते हैं, गए गए सुकुमार रास दिल्हड़ के जो है कहते हैं इसे अपभ्रंश भाषा में है, डॉक्टर दशरथ ओझा मानते हैं, दिल्हड़ ने लिखा है। गोरक्ष विजय विद्यापति ने लिखा, मैथिली भाषा में डॉक्टर गणपत चंद्र गुप्त। हिंदी का प्रथम नाटक एवं प्रस्तुता देख लेते हैं। प्रथम नाटक गए सुकुमार दास दिल्हड़ ने लिखा, अपभ्रंश भाषा है, डॉक्टर दशरथ ओझा कहते हैं कि प्रथम नाटक है हिंदी का। गोरक्ष विजय विद्यापति द्वारा मैथिली भाषा में, गणपत चंद्र गुप्त जी कहते हैं प्रथम है ही। आनंद रघुनंदन महाराज विश्वनाथ सिंह जी ब्रज भाषा में है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल और डॉक्टर बच्चन दोनों इसे प्रथम मानते हैं आनंद रघुनंदन को। नहुस गोपाल चंद्र ब्रज भाषा में लिखा, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी से पहला मानते हैं। भारतेंदु के अनुसार हिंदी का आरंभिक नाटक प्रथम नहुस पद्य पद्यबद्ध ब्रज भाषा में लिखा गया है। अठारह में गोपाल चंद्र गिरधर दास नाटककार हैं। द्वितीय है शकुंतला अठारह में राजा लक्ष्मण सिंह। विद्या सुंदर अठारह में डॉक्टर भारतेंदु हरिश्चंद्र जी मानते हैं। तप्ता संवरण 1833 में श्रीनिवास ने जो है ये नाटककार हैं इसके।
अब देखते हैं हिंदी भाषा के पूर्वाधुनिक प्रमुख नाटककार उनकी कृतियां। रामायण महानाटक प्राणचंद चौहान 1610 में, सभा गा सभासार रघु रघुराय नागर 1700 में, इंदर सभा ओपेरा गीत नाट्य अमानत गीत नाट्य अमानत अठारह में, प्रबोध चंद्रोदय यशवंत ने लिखा सोलह में, चंडी चरित्र गुरु गोविंद सिंह किसी का पता नहीं, सम संसार नाटक बनारसी दास सोलह सौ तिरसठ, करुणाभर कृष्ण जीवन करुणाभरण कृष्ण जीवन लक्ष्मी राम यह किसने लिखा? सोलह सत्तावन में लिखा गया। शकुंतला नेवाज 1600 में, प्रद्युम्न विजय गणेश बिहारी अठारह में, गणेश कवि हैं बिहारी नहीं। उपरोक्त सभी नाटक ब्रज भाषा में है, ध्यान रखिएगा ये सारे जो दिए गए हैं ब्रज भाषा में है। हिंदी नाटकों का अब विभाजन देख लेते हैं। हमने कहा था आपसे पहले ही कि यहां प्रसाद जी को केंद्र में रख के बांटा जाएगा, तो प्रसाद के पूर्व एक समय हम देखेंगे जिसमें हम मुख्य रूप से भारतेंदु जी को देखेंगे और द्विवेदी जी को। भारतेंदु जी जैसा प्रतिभावान कोई नहीं हुआ हिंदी गद्य नाटक में, या दुर्भाग्य रहा हिंदी गद्य नाटक का, लेकिन उन्होंने अल्प समय में भी काफी बेहतरीन कार्य किया है। द्विवेदी युग में बहुत ज्यादा विकास नहीं हुआ, डिक्लाइन ही, पतन ही देखा गया। उसके बाद आते हैं आपके जयशंकर प्रसाद जी, और उन्होंने नाटक को एक नई ऊंचाई दी। उसके बाद प्रसादोत्तर युग में देखेंगे जब जयशंकर प्रसाद जी नहीं रहे। उसके बाद नव नाट्य लेखन और समकालीन नाटक देखेंगे। तो चलिए आज की कक्षा हम अपनी यहीं समाप्त करते हैं। कल देखेंगे प्रसाद पूर्व, प्रसाद युग, प्रसादोत्तर युग। जितना संभव होगा लंबी क्लास नहीं करनी है, इसलिए हम पूरा प्रयास करेंगे कि आपका जल्दी से जल्दी सिलेबस भी पूरा हो, ठीक है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो जो हमेशा कहता हूं आपको पता ही है, दोहराने की जरूरत नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फिलहाल, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करिए। बस यही आपसे गुजारिश है। बाकी ईश्वर आप सबको सफलता दें, जल्दी सेलेक्ट हो जाइए सभी। Thank you so much.